दोस्तों आपको याद होगा 2022 की बात है, एलजी ने एक डेढ़ ton five star model launch किया था जिसमें बड़े भारी भरकम आउटडोर आते थे, बड़े इंडोर यूनिट आते थे, पावरफुल कूलिंग आपको मिलती थी और इसका नाम रखा गया था Viraat. जी हाँ गाइज, ये जो मॉडल है इसको लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया। मैंने भी इसके ऊपर एक वीडियो बनाया था और वीडियो आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा शेयर किया है, लाइक किया है। लेकिन गाइज यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड टू 2023 ऐसा कोई भी बढ़िया एलजी का मॉडल अभी तक मार्केट में अवेलेबल नहीं था। इनफैक्ट 2023 में इनका जो 5 स्टार मॉडल था उसकी तो Cooling capacity घटा के सिर्फ 4600 वाट कर दी गई। अब ऑफकोर्स गाइज इतना बड़ा रूम होता है तो भाई 4600 वाट मतलब सिर्फ 1.3 टन का एसी कहाँ सूटेबल होगा। तो डेफिनेटली लोगों ने इसे पसंद नहीं किया और जो पुराना Viraat मॉडल है जो डिसकंटिन्यू हो चुका था उसको हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा याद किया। लेकिन गाइज़ यहाँ पे आज मैं आपके साथ में एक खुश खबर लॉन्च करने वाला हूँ। एलजी ने यहाँ पे 2023 के अंदर अपडेटेड मॉडल लॉन्च कर दिया है जिसकी Cooling capacity है 5030 वाट। जी हाँ, या फिर आप कह सकते हैं कि हमारा Viraat वापस आ गया है। तो आइए बात करते हैं कि ये मॉडल कौन सा है, इसका आउटपुट किस तरह से रहेगा, कूलिंग किस तरह से रहेगा, और वीडियो पूरा देखिए क्योंकि ये मॉडल आपके लिए सूटेबल है या नहीं, सारी बातें हम डिटेल में पॉइंट वाइज करने वाले हैं। पहले बात कर लेते हैं गाइज इसका मॉडल नंबर। तो इसका जो मॉडल नंबर है that is RS-Q20GWZE। अब गाइज आप क्या करते हैं, कई बार जो है ना कंज्यूमर सीधा अमेज़ॉन पे जाते हैं, डीलर के पास जाते हैं, डेढ़ टन का कोई भी 5 स्टार मॉडल उठा के लेके आते हैं और फिर उनको Viraat जैसी कूलिंग एक्सपेक्टेड होती है जो कि मिलती नहीं है। तो गाइज आपको यहाँ पे कन्फ्यूजन ना हो उसके लिए मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट के अंदर प्रॉपर मॉडल नंबर और लिंक दिया होता है। अगर आप उस लिंक को यूज़ करते हैं तो करेक्ट मॉडल के ऊपर अपने आप पहुँच जाएंगे, ज़्यादा झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। और वैसे भी अगर आप मेरा चैनल सपोर्ट करना चाहते हैं तो मेरे अफिलिएट लिंक का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। बात कर लेते हैं सेकंड पॉइंट की, that is cooling capacity. तो यहाँ पे आपको 5030 वाट की दमदार Cooling capacity मिलती है, आइसर वैल्यू मिलता है 5.2। और अभी जो है गाइज एलजी ने ऑफिशियली बड़े रूम्स को सपोर्ट कर दिया है, 150 से लेकर 200, मतलब 200 स्क्वायर फीट के रूम जो है वो सपोर्ट करता है। लेकिन मेरी अगर मैं एक्सपीरियंस की बात करूँ तो ये जो एलजी का लेटेस्ट 2023 Viraat मॉडल है इसको आप लगभग 180 स्क्वायर फीट के रूम तक चलाइए तो ठीक रहेगा। इसके बाद में जो है आप डायरेक्टली 2 टन मॉडल के ऊपर चले जाइए। Point number 3 is indoor features. और गाइज यहाँ पे इस साल सिर्फ यहाँ पे मॉडल नंबर चेंज नहीं हुआ है, इसके अंदर एलजी ने जो है ना भर भर के फीचर्स ठूंस के रखे हैं। तो यहाँ पे आपको मिलता है सबसे पहले वाईफाई। पिछले Viraat मॉडल के अंदर सबसे बड़ा जो है कॉन या सबसे बड़ी कमी आप कह सकते हैं वो यही था कि भाई परफॉर्मेंस के नंबर में एक नंबर था, लेकिन यहाँ पे जो इसमें वाईफाई था फीचर वो नहीं था। इसके अंदर कई सारे छोटे बड़े जो क्रीचर कंफर्ट्स हैं वो मिसिंग थे। तो अभी जो है फाइनली आपको वाईफाई मिल जाता है, थिनक्यू ऐप से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। Six in one convertible cooling मिलती है with A I plus technology. और गाइस ए आई प्लस टेक्नोलॉजी में क्या है कि कई सारे यहाँ पे सेंसर्स बढ़ गए हैं। 110% जो है आप कंप्रेसर को ओवरक्लॉक कर सकते हैं, जो कि आपको 5800 वॉट की Cooling capacity दे देता है। तो 2023 Model में ये एक फ़ायदा है कि जो 110% का जो मोड है या जिसे Viraat मोड एलजी कहता है, इसको आप अनलिमिटेड समय तक यूज़ कर सकते हैं। 2022 का जो Model था उसमें ये जो टाइम लिमिट थी ये 90 मिनट की थी। तो यहाँ पे not only cooling performance आपको बढ़ के मिली है, बट कूलिंग का जो यहाँ पे ड्यूरेशन है वो भी आपको अनलिमिटेड समय तक मिल गया है। इसके अलावा गाइस बड़े रूम्स के लिए ये जो एसी है इसको टारगेट किया जा रहा है, तो ऑफकोर्स हमें चाहिए हमारा फेवरेट 4 Way Swing ताकि पूरे रूम के अंदर सर्कुलेशन हो सके। इसके अलावा डस्ट फिल्टर है विथ एंटीवायरस कोटिंग, और इसका अगर आप इंडोर यूनिट देखेंगे तो इसके ऊपर एक गोल्डन कलर की जो है स्ट्रिप लगी हुई है, गोल्ड डेको डिज़ाइन कहता है एलजी इसको। पहले सिल्वर आता था, अभी उसको गोल्ड कर दिया है, मतलब सिल्वर मेडल से गोल्ड मेडल के ऊपर हमारा एसी पहुंच चुका है। नेक्स्ट यहाँ पे फोर्थ पॉइंट लेते हैं, that is outdoor features. अब गाइस इस एसी के आउटडोर में लगा है एलजी का legendary A I plus dual rotary compressor, जिसके अंदर दौड़ रही है eco friendly R thirty two gas. कई सारे सेंसर्स का यूज़ करके ये जो कंप्रेसर है ये ऑप्टिमम कूलिंग और पावर कंजम्पशन को मेंटेन करता है। इसके कॉइल्स के लाइफ बढ़ाने के लिए आपको black ocean fin protection technology मिल जाएगी और स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन इसके अंदर सपोर्टेड है 120 से लेकर 290 वोल्ट के रेंज तक। अगर आपके एरिया में वोल्टेज फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा होता है तो फिर आप एक स्टेबलाइजर जो है इसको कंसिडर कर सकते हैं। पांचवा पॉइंट है गाइज यहाँ पे मैन्युफैक्चरर वारंटी। तो यहाँ पे एलजी की जो वारंटी पॉलिसी है ओवरऑल काफ़ी अच्छी होती है। वन ईयर आपको पूरे प्रोडक्ट के ऊपर वारंटी मिलती है, पाँच साल की वारंटी मिलती है इसके पीसीबी के ऊपर। तो हमारे एसी का जो पीसीबी होता है ये one of the most sensitive component होता है, तो पाँच साल तक उसको कवर किया गया है। उसके अलावा दस साल की जो वारंटी आपको मिलती है वो कंप्रेसर के ऊपर मिलती है अलॉन्ग विथ गैस चार्जिंग। मतलब किसी मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट से कंप्रेसर अगर ख़राब होता है और उसको रिप्लेस करके देती है कंपनी, तो साथ में गैस भी जो है आपको उस कंप्रेसर के साथ में दिया जाता है। इसके जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, जो भी टीएनसी होते हैं, वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, एक बार जाके समझ लीजिए। अब बात कर लेते हैं गाइस कंक्लूजन की, क्या आपको ये लेटेस्ट 2023 Model का जो Viraat है इसको कंसिडर करना चाहिए या फिर नहीं।
तो मैं कहूँगा कि गाइज़ ये अभी तक का LG का सबसे बेस्ट Viraat Model है। और अगर आपका रूम थोड़ा सा बड़ा है, अबव एवरेज है, 160 170 स्क्वायर फीट का रूम है, या फिर अगर आपके रूम के ऊपर डायरेक्ट सनलाइट आती है, आपकी छत अगर तप जाती है, दीवारों के ऊपर सनलाइट ज़्यादा आती है, तो ये जो पर्टिकुलर 2023 का Viraat Model है इसको आपको ज़रूर कंसिडर करना चाहिए। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट दोनों के अंदर मिल जाएगा। गाइज़ अगर आपको देखना है कि LG जो बढ़ा चढ़ा के ये कन्वर्टेबल फीचर्स आपको कहता है 5 in 1, 6 in 1 convertible features, क्या ये वाकई में काम करते हैं और ये कन्वर्टेबल फीचर लगाने से क्या हमारे बिजली के कंजम्पशन में कोई फ़र्क पड़ता है या नहीं? तो गाइज़ मैंने जो है पावर मीटर लगा के इसको टेस्ट किया है। यहाँ पे एक कार्ड आएगा, कार्ड के ऊपर डायरेक्टली क्लिक करके आप और ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही guys, take care and have a nice day.